मुंबई भारती जन्ता पार्टी के तरफ से यह 13 वी जागर सभा का आयोजन मुंबई के पुईशर इलाके में विधायक अतुल भातकलकर जी के नित्यूद में किया गया इस मौकर पर अतुल भातकलकर जी ने कहा कि आने वाले मनफा चुनाओं में उद्धोर साब ठाकरे के नच्टा चार का तेरह ही वो करने की तैयारी में है ऐसे में क्या कुछ का अतुल जी ने आई आपको सुनाते और दिखाते हैं लेकिन उद्धो जी आप हिंदू तो वादी है ना तो मेरा आपसे सवाल है जिस दिन देवेंद्र जी फड़डविस के सरकार ने अबजलकां का थड़गा उखार दिया तो नेक्स डे सामना में हेडलाइन छोड़ो एक दो शब्दों की न्यूज भी आपने छपवाने के पहले आपने काम नहीं किया इसका जबाब आप पहले मुंबाइकर और महराराश्य के जनता को देनी की आवश्यक्ता है समापता करता हूँ जय हिन जय महराश्य जय भीन आप सभी से यहाँ पर हम सत्न्यरैन कथा ने सुने है थूड़ासा हाथ जोड़के बिननती है जब अपने नेता कुछ अच्छा बिसे बोलता है दिल को छूने वाला बोलता है तो ताली बजाएंगे वो और ज्यादा बोलेंगे और अच्छा से काम होगा हम सबों के जैसा बोला वैसा किया जैसा त्या वतंच त्या मतंच अपनला पर फिर विटले की पहला नंबर देशा मदे पाच्छे 43 मदे पहला नंबर पटकोली ला खासदार गोपाल शेक्टी हम लोगों को क्या और देंगे उस आधार पर नहीं उस बात को उजागर करने का काम नहीं किया वीडेयो के माद्यम से वही पुरावा बन गया हौही एविड़न्स बन गया उन्होंने उस वीडियोज में कर दिया मुंबई में 227 वाड हर वाड में मराठी कितने मुस्लिम कितने मराठी प्लस मुस्लिम शिवसिना की जीत हमारा तो विरोध किसी धर्म को नहीं मैंने पहले कहा मैं आज कहता हूँ यह उद्दव ठाकरेजी की शिवसिना मराठीों को भी बेवकूब बना रही है और मुसल्मानों को भी धुतला रही है इनको किसी के वोट के लिए लोगों की जरूत है मराठी मुस्लिम की बात आप करते हो तो मेरा सवाल इस जागर से उद्दव जी को है यह आपको मराठी और मुसलिम चलता है तो आपको मराठी और बिहारी साथ में क्यों नहीं चलता है आपको मराठी और गुजरादी के खिलाफ आप क्यों चलते हो मराठी और जैन हाथ में हाथ लेकर चले तो आपको गुसा क्यों आता है मराठी और उत्थर बारतिया अगर साथ में जीएं तो आपको तकलिप क्यों होती है मराठिय और दक्षिन बारतिया अगर साथ में काम धंदा करें तो आपके पेट में दर्थ क्यों होता है क्यों कि सिवा का काम न करके मुंबई महानगर पालिका के चुनाओ को जीतने के लिए सिर्फ तुष्टी करण की बात समाज में अलगा हुआ त्फेलाने की बात की तरफ बढ़ सके इस प्रकार की बात ये लगातार कर रही है राजनिती में जितने के लिए कौन से निचले स्तर पर जा सकते है उसका जीता जाता उधारण मुंबई वासियों को उसकी बारे में चीताओनी देना जागरित करना और समर्तन लेना ये कारेक्रम जागर मुंबई के माद्यम से हम कर रहे है और उसको बहुत ही बड़ा प्रतिसाद हमको जनता से मिल रहा है जागर सभा की तेरवी ये सभाती इस सभी सभाओं में नंबर वन सभा आपके विदान सभा के भरतियंदा बड़ी के कारेकरताओं को रुदय से धन्यवात देना चाहूंगा और आज की सभा इतनी बड़ी थी और ये तेरवी भी थी तो आने वाले दिन में मुंबई महानगर पाली का में उद्दो ठाकरे गुट का जो भस्ता चाहरे उसका तेरवी हम करके दिखाएंगे ये सभाओं में